नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, हमारी UGC NET के पेपर टू में psychology की प्रिपरेशन स्टार्ट की गई है इस चैनल पर। यहाँ पर यूनिट वन चल रहा है, जिसमें मनोविज्ञान का आविर्भाव में आज की ये तीसरी क्लास है। हमने दो क्लास कर ली है, जिसमें हमने पहले क्लास में जाना था कि मनोविज्ञान क्या है, उसके बाद हमने देखा था भगवत गीता के बारे में, और इसके बाद हमने ये जो क्लास थ्री है हमारी, उसका भी ये दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हमने भगवान बुद्ध के जीवन चरित्र के बारे में देखा था। अब आगे हम देखते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ शब्दावलियाँ दी जा दी गई है। भगवान बुद्ध के जो बुद्ध का जो दर्शन है उसमें कुछ शब्दावलियाँ दी गई है। उस शब्दावलियों को आपको क्या करना है, याद रखना है, ताकि आपको कभी भी इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस आए तो आपको अच्छे से आता हो। अब हमने आप, आप मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरीके से भगवान बुद्ध आ, उनका जन्म हुआ, उनके बारे में भविष्यवाणी की गई थी, उनको किस तरीके से महल के अंदर ही रखा जाता था, किस तरीके से उन्हें सभी परिस्थितियों से दूर रखा जाता था। और एक दिन वो बड़े हुए, जब वो बड़े हुए तो एक दिन उन्हें नगर नगर को देखने की इच्छा हुई और उन्होंने जिद पकड़ी और वो नगर देखने गए और उन्होंने जो चार लोगों को देखा था, उसके बाद उनका जो ये संसार के प्रति जो मोह माया थी, सब उन मोह माया से, मोह माया के जो बंधन है उनसे उनको क्या हुआ, उन्हें लगा कि अब ये मुझे छोड़ देना चाहिए, त्याग कर देना चाहिए। और उन्होंने उसके बाद उसका अपने घर, गुरु का ये और परिवार का और इस संसार का त्याग किया था। तो वो चार बातें कौन सी थी? तो पहली बात ये थी, थी कि उन्होंने पहले किनको देखा था? पहले उन्होंने एक वृद्ध बूढ़े, वृद्ध यानी कि बूढ़े व्यक्ति को देखा था। फिर उसके बाद उन्होंने एक रोगी को देखा था। उसके बाद उन्होंने किसी के मृत्यु होने के कारण अंतिम यात्रा पर उस उस बॉडी को ले जाते हुए देखा था और उनके पीछे जो सारे लोग थे वो रो रहे थे, उन उन दुख को उन्होंने देखा था। और उसके बाद लास्ट में उन्होंने एक साधु को देखा था जो तपस्या कर रहे थे। तो इन चारों बातों को, चारों बातों की उन पर इतनी असर पड़ी थी, उन उन पर उतना गहरा प्रभाव पड़ा था, जिसके कारण उन्होंने इस संसार को ऐसे बंधनों से मुक्त करने का निर्णय किया था और उसी के कारण उन्होंने क्या किया, गृह त्याग किया और वो अपने घर, परिवार सबसे दूर चले गए थे। उसके बाद आपने देखा था कि उन्होंने घर, गृह त्याग करने के बाद उनकी जो गृह त्याग करने की जो घटना थी उसे क्या कहा गया था, महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। ये आपको याद रखना है। उसके बाद क्या हुआ था, उसके बाद उन्होंने छः साल तक क्या किया, अपने गुरुओं से दीक्षा ली, फिर तपस्वियों से दीक्षा ली, शिक्षा ली। फिर भी उन्हें जो संसार को बंधनों से मुक्त कराने के लिए जो सही रास्ता जो उन्हें चाहिए था, जो सच्चा मार्ग उन्हें चाहिए था, वो उन्हें मिला नहीं। इसलिए फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोधि गया जाकर क्या किया, अप उन्होंने तप किया, कठोर तप किया और उन्होंने समाधि में जाकर बैठ गए और उन्होंने प्रतिज्ञा ली कि जब तक मुझे सच्चा रास्ता नहीं मिलेगा, जब तक मुझे सही ज्ञान प्राप्त नहीं होगा, तब तक मैं यहाँ समाधि से उठूँगा नहीं, भले ही मेरा देह, मेरा शरीर यहाँ ही नष्ट हो जाए। और उसके बाद एक दिन ऐसा आया जब वैशाखी पूर्णिमा के दिन आ, क्या हुआ, उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और उसी ज्ञान की प्राप्ति के बाद आ, वो क्या बुद्ध कहलाए और उनको संबुद्ध भी कहा जाता था। ओके, और उसके बाद उनके जो गोत्र था वो गौतम गोत्र था, इसलिए उनका नाम क्या गोत्र का नाम उनका क्या था, गौतम था, इसलिए उनको गौतम बुद्ध के नाम से जाना गया। अब यहाँ तक कि ये जो पूरी प्रोसेस थी ये हमने पिछले वीडियो में देखी थी। अब आगे देखते हैं दोस्तों कि महात्मा बुद्ध के निर्वाण को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना गया। अस्सी साल की उम्र में उन्होंने अपना देह को त्याग किया था और उसी घटना को, उनकी निर्वाण की घटना को क्या कहा गया, महापरिनिर्वाण कहा गया। उसके बाद देखते हैं दोस्तों, उसके बाद महात्मा बुद्ध ने अपना जो पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। कहाँ पर दिया था? सारनाथ में उन्होंने अपना पहला उपदेश पांच भिक्षुओं को दिया था। किसको दिया था? पांच भिक्षुओं को दिया था। और उसी जो उन्होंने जो पहला उपदेश दिया उसे ही धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। ये है सारनाथ का जो स्तूप है ना, वो ये सारनाथ का स्तूप है। और सारनाथ में ही उन्होंने क्या किया था, पांच भिक्षुओं को, बोधि भिक्षुओं को क्या दिया था, उपदेश, पहला उपदेश दिया था। चलिए आगे देखते हैं।
अब उन्होंने जब जब उन्होंने ये उन्हें जब ज्ञान प्राप्त हुआ, तब उन्होंने चार आर्य सत्य को स्वीकारा था। किन को स्वीकारा था? चार आर्य सत्य को स्वीकारा था। तो वो चार आर्य सत्य क्या थे? तो पहला था दुख। तो उन्होंने दुख की पहले हम सारे देख लेते हैं। पहले, पहला था दुख, उसके बाद था दुख का कारण, उसके बाद है दुख और उसके बाद है दुख निरोध का मार्ग। चलिए देखते हैं पहले दुख। तो दुख का मतलब उन्होंने क्या बताया था कि सर में सब जगह पर क्या है? दुख है। जन्म में, बूढ़े में, रोगी में, मृत्यु में उन्होंने क्या देखा? सब में दुख देखा। उन्होंने देखा कि जो बूढ़ा व्यक्ति है वो क्या था? दुखी था। उन्होंने देखा रोगी व्यक्ति था वो क्या था? दुखी था। उन्होंने देखा कि मनुष्य मर जाता है उसके बाद भी उसके साथ जुड़े जो भी लोग होते हैं वो भी क्या होते हैं? उसके कारण रो दुखी होते हैं। तो इसका मतलब क्या है? जन्म, बुढ़ापा, रोगी, रोग, मृत्यु, सब में प्रियतम से दूर होना, सब में क्या है? दुख है। ये ये उन्होंने कहा। उसके बाद उन्होंने दुख का कारण भी बताया कि भाई ये दुख है उसका कारण क्या है। तो उसका कारण उन्होंने बताया इच्छा, तृष्णा, चाहत, जो भी बोलो। यानी कि उन्होंने तृष्णा पर ज़्यादा जोर दिया। यानी कि व्यक्ति कब पति पत्नी पति पत्नी का रिश्ता होता है तो उनके बीच भी कुछ इच्छाएँ होती, कुछ चाहतें होती, और अगर वो चाहतें पूरी नहीं होती तो क्या होता है, दोनों दुखी हो जाते हैं। इसी तरीके से माँ बाप, बेटा माँ, संतान, सॉरी संतान, माता पिता, सभी लोग इस दुनिया में, इस संसार में जो भी लोग हैं, सब के सब लोग किससे पीड़ित है? तृष्णा से पीड़ित है, मोह माया में बंधे हुए हैं। और यही मोह माया, यही तृष्णा क्या है? दुख का कारण है। क्या है? दुख का कारण है। उसके बाद उन्होंने बताया दुख निरोध, यानी कि दुख के निरोध के लिए उसका निदान करना। निरोध का मतलब क्या होता है? निदान करना। तो इस दुख का निदान किस तरह से किया जाएगा, वो उन्होंने बताया कि इस दुख का निदान तो है ही, और उस निदान का जो सच्चा रास्ता है वो क्या है। तो उन्होंने दुख निरोध का मार्ग भी बताया, यानी कि दुख का निदान का मार्ग भी बताया। और वो मार्ग उन्होंने क्या बताया? अष्टांग योग बताया। क्या बताया? अष्टांग योग, यानी कि आठ योग उन्होंने बताए कि इस आठ योग से अगर व्यक्ति गुजरता है, इस आठ योग को अपनाता है, तो अवश्य वो इन सारे बंधनों से मुक्त होता है। ये उन्होंने ये चार आर्य सत्य बताए थे। चलिए नेक्स्ट, आपको ये चार आर्य सत्य याद रखने हैं। कई बार अगर एग्ज़ाम में ऐसा कुछ पूछा जाए कि भगवान बुद्ध ने या तो महात्मा बुद्ध ने या तो गौतम बुद्ध ने जो चार आर्य सत्य बताए थे वो कौन से थे, या तो फिर आपको एग्ज़ाम में इस तरीके से पूछा जाएगा कि जो आर्य सत्य बताया था उनको इनमें से ढूंढिए। ओके, तो ये चार आपको याद रखना है। सबसे पहला दुख है, दुख का कारण है, दुख का निरोध यानी कि दुख का निदान है, और दुख के निरोध का मार्ग यानी कि दुख निदान का मार्ग। ये चार आपको आर्य सत्य याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब उन्होंने ये चार आर्य सत्य बताए, उसके बाद उन्होंने प्रतीत्य समुत्पाद को अपनाया। प्रतीत्य समुत्पाद यानी कि उन्होंने जो उपदेश दिया था, जो पहला उपदेश उन्होंने दिया अपने भिक्षु बुद्ध भिक्षु बुद्ध को, तो बुद्ध भिक्षुओं को जो उन्होंने ये उपदेश दिया, तब उन्होंने क्या किया, प्रतीत्य प्रतीत्य समुत्पाद के जो सिद्धांत का भी बोध उन्हें हुआ था वो उन्होंने उनको दिया था। यानी कि प्रतीत्य का मतलब क्या होता है, किसी वस्तु के होने पर, क्या किसी वस्तु के होने पर। और समुत्पाद का मतलब क्या होता है कि किसी अन्य वस्तु की उत्पत्ति, यानी कि अगर कोई चीज़ यहाँ पर है तो उसके पीछे किसी और वस्तु की उत्पत्ति भी जवाबदार होती है। यानी कि अगर कोई कार्य है तो उसका कारण क्या होगा, अवश्य होगा। अगर कोई कारण है तो उसके पीछे कोई ना कोई कार्य ज़रूर होगा। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, कोई कार्य है तो उसके पीछे कारण होगा और कोई कारण है तो उसके पीछे क्या होगा, कार्य होगा। इसका मतलब क्या होगा कि कार्य कारण दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं, सापेक्ष में होते हैं, दोनों एक दूसरे से जुड़े होते हैं, एक दूसरे से प्रभावित होते हैं। कार्य कारण को प्रभावित करता है और कारण कार्य को प्रभावित करता है। इस तरीके से उन्होंने क्या किया, प्रतीत्य समुत्पाद में उन्होंने बताया कि संसार की सभी वस्तुएँ किसी न किसी कारण से उत्पन्न हुई है और इस प्रकार वे इस पर निर्भर है। यानी कि उस जो भी वस्तुएँ हैं, जो भी चीज़ें हैं जो उत्पन्न हुई है, उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न रहा होता है। अगर कोई रीज़न है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण भी, कार्य भी रहा है। ये बात उन्होंने प्रतीत्य समुत्पाद में बताई है। चलिए आगे देखते हैं। प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत को कार्य कारण सिद्धांत कहा और इस सिद्धांत को गौतम बुद्ध ने संपूर्ण जगत पर लागू किया। उन्होंने इसी सिद्धांत को क्या किया, संपूर्ण जगत पर लागू किया। कार्य कारण के इस सिद्धांत को भवचक्र कहा गया। क्या कहा गया उन्हें, इस कार्य कारण के सिद्धांत को भवचक्र कहा गया। जिस संसार में हम रहते हैं, जिस संसार में हम जीते हैं, जिस संसार के सुख दुख सब हम सहते हैं, ये पूरा क्या है? पूरा भव चक्र है, पूरा भव चक्र है। ये बात उन्होंने बताई। इस संसार के बंधनों का चक्र ही क्या है? भव चक्र है। जितनी भी मोह है, जो माया है, जो मोक्ष मोक्ष नहीं आएगा, मोह माया जो बंधन है, जो बंधन हमें एक दूसरे से जुड़े रखते हैं, तो वो सारे बंधनों का चक्र ही क्या है? भव चक्र है। बौद्ध दर्शन को क्षणिकवाद भी कहा गया है। क्या कहा गया? बौद्ध दर्शन को क्षणिकवाद। क्षणिकवाद यानी कि कि इस संसार में जो भी वस्तुएँ हैं वो क्या होती है? क्षणिक होती है, कुछ क्षण के लिए ही जीवित रहती है, कुछ क्षण के बाद क्या होती है? उसमें परिवर्तन आ जाता है। यानी कि कोई भी संसार की कोई भी चीज़ है वो क्या होती है? क्षणिक होती है और उसके बाद उसमें परिवर्तन आ जाता है। मान लीजिए आप अभी तो अभी के लिए आप थोड़े दुखी है, लेकिन कुछ क्षण के बाद आप क्या हो जाएंगे? परिस्थिति को हैंडल कर देंगे और उससे बाहर निकल जाएगी। तो वो तुम वो आपका दुख क्या था? क्षणिक था। तो संसार की जितनी भी चीज़ें हैं, जो भी वस्तुएं हैं, वो क्या है? क्षणिक है, ये उन्होंने बताया था। बौद्ध दर्शन को अनात्मवाद भी कहा गया है। बौद्ध दर्शन को क्या कहा गया है? अनात्मवाद भी कहा गया। अब अनात्मवाद यानी कि क्या? तो अनात्मवाद किसे कहते हैं? जो आत्मा के अस्तित्व में ना मानता हो, जो आत्मा के अस्तित्व को क्या करता हो? नकारता हो, उसे ही क्या कहा जाता है? अनात्मवाद कहा जाता है। तो बौद्ध धर्म के बौद्ध दर्शन में भगवान बुद्ध ने क्या किया है? आत्मा के अस्तित्व को अस्वीकार किया है। उन्होंने आत्मा के अस्तित्व के को अस्वीकार करने के साथ साथ उन्होंने पुनर्जन्म और कर्म दोनों की बातों को भी स्वीकारा है। तो अच्छे से आपको इतनी सारी जो शब्दावलियाँ हैं ना, उसके अकॉर्डिंग ही क्वेश्चंस आते होते हैं। तो ये शब्दावलियाँ आपको याद रखनी है। कार्य कारण सिद्धांत है, फिर प्रतीत्य समुप्रदाय समुप्रदाय है, सॉरी, पर उसके बाद है भवचक्र है, उसके बाद अनात्मवाद है। ये सारे जो शब्दावली है वो आपको क्या करनी, याद रखनी है और उसके मीनिंग भी आपको याद रखने हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब उन्होंने भवचक्र के भी द्वादश अंग बताए। क्या बताए? द्वादश अंग यानी कि बारह अंग बताए। ये जो पूरा भवचक्र है ना, संसार का जो मोह माया का जो बंधन का जो चक्र है ना, उस चक्र के कितने उन्होंने अंग बताए? उन्होंने बारह अंग बताए। कौन से कौन से, चले देखते हैं। तो ये है जरा मरण, उसके बाद है जाति। जाति में उन्होंने क्या कहा? उन्होंने ये बोला कि जन्म से को, कोई भी भेद कोई भी व्यक्ति है वो जन्म से उसके अंदर भेद नहीं होता है। जो जन्म लेता है वो सभी लोग कैसे एक एक जैसे ही होते हैं, उनमें कोई भेद होता नहीं। अगर व्यक्ति में किसी भी तरह का भेद देखा जाए तो वो क्या है, उनके गुणों के बीच भेद होगा, उनके लक्षणों के बीच भेद होगा, है ना, उनकी बुद्धि के बीच भेद होगा, उनके कर्म के बीच भेद होगा। तो उन्होंने क्या बताया कि जाति में किसी भी व्यक्ति का जन्म से कोई भेद नहीं होता है, बल्कि भेद कहाँ पर होता है, व्यक्ति के गुणों में, व्यक्ति के कर्मों में, व्यक्ति की बुद्धि में भेद होता है, ये उन्होंने बताया। उसके बाद भव, उसके बाद उपादान, उसके बाद तृष्णा, उसके बाद वेदना, उसके बाद स्पर्श, उसके बाद षडायतन, उसके बाद नाम रूप, उसके बाद विज्ञान, उसके बाद संस्कार और उसके बाद लास्ट में उन्होंने अविद्या को बताया है। तो ये जो बारह जो अंग है उन्होंने भवचक्र के बारह अंग बताए थे। क्या बताए थे? भवचक्र के बारह अंग उन्होंने बताए थे। चलिए अब हम आगे देखते हैं। अब उन्होंने जो अष्टांग योग बताया था, उन्होंने बोला था कि जो चार आर्य सत्य जो है उनसे हमें अगर देखो मुक्ति चाहिए तो उन, उनके लिए हमें अष्टांग योग को अपनाना होगा। क्या करना होगा? अष्टांग योग को अपनाना होगा। तो ए, ए, एक सेकंड में कुछ भूल गई हूँ, आगे देख लेते थोड़ा सा। यहाँ पर यहाँ कुछ शब्दावलियों की आपसे मैं बात करना भूल गई हूँ, चलिए देखते हैं। ये भव है तो भव का मतलब क्या होगा? शरीर धारण करने की जो हमारी इच्छा है, हमें जो शरीर धारण करने की जो चाहत है उसे ही क्या कहेंगे? भव कहेंगे। उसके बाद है उपादान, तो उपादान किसे कहेंगे? सांसारिक विषयों से लिपटे रहने की इच्छा। सांसारिक जो भी बातें हैं, जो भी इच्छा है, जो भी चाहते हैं, उनसे क्या लिपट कर रहने की हमारी जो इच्छा है उसे ही क्या कहा जाता है? उपादान कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पर तृष्णा तो आपको पता है, वेदना भी आपको पता है, स्पर्श भी आपको पता है। अब षडायतन, तो षडायतन किसे कहेंगे? तो षडायतन हमारी जो पांच इंद्रियां है और हमारा मन का जो मन है, वो मन और हमारी पांच इंद्रियां, उनका जो समूह है उसे ही क्या कहा जाएगा? षडायतन कहा जाएगा। उसके बाद है विज्ञान। तो विज्ञान उन्होंने चैतन्य के रूप में विज्ञान को स्वीकृत किया था। तो ये थी कुछ शब्दावलियाँ जिसका अर्थ आपको जानना चाहिए था, इसलिए आपको इसका अर्थ भी बता दिए। संस्कार को तो आप जानते ही, अविद्या यानी कि जो वस्तु उचित ना हो, जो वस्तु क्या हो, गलत हो, उसे क्या कहा जाएगा? अविद्या कहा जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं। अब अष्टांग योग ऐसा योग है जिसे हम अपनाने से ये जो हमारे जो भवचक्र के जो बंधन थे वो सारे बंधन क्या होते हैं, उन बंधनों से हमें मुक्ति मिलती है। अगर हमें उन बंधनों से मुक्ति चाहिए तो हमें क्या अपनाना पड़ेगा? हमें अष्टांग योग अपनाना पड़ेगा। तो देखते हैं अष्टांग योग में क्या क्या सम्मिलित है। तो अष्टांग योग में है सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीवन, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। अब देखते हैं सबको एक एक से कि इन शब्दावलियों का भी क्या मीनिंग होता है इसमें। तो सम्यक दृष्टि किसे कहेंगे हम? तो सम्यक दृष्टि हम उसे कहेंगे जो वस्तु वस्तुओं के वास्तविक स्वरूप का ध्यान करता है, यानी कि जो वस्तु जैसी है वैसी ही हम उसे देखें, वास्तविक रूप से उसे देखें, उसे हम क्या कहेंगे? सम्यक दृष्टि कहेंगे। सम्यक संकल्प, सम्यक संकल्प का मतलब क्या होता है कि जो भी हम संकल्प लेते, जो आसक्ति, द्वेष तथा हिंसा से मुक्त जो हमारे विचार होते हैं, उसे ही हम क्या कहेंगे? संकल्प कहेंगे। यानी कि अच्छे विचार रखना, फिर क्या है, अहिंसा को अपनाना, द्वेष की भावना से मुक्त होना, आसक्तियों से मुक्त होना, उसे ही हम क्या कहेंगे? सम्यक संकल्प कहेंगे। उसके बाद है सम्यक वाक, यानी कि अच्छा बोलना। तो हमें इस संसार में अगर इस संसार से हमें मुक्त होना है, बंधनों से मुक्त होना है, तो हमें पहले तो क्या करना चाहिए? अप्रिय वचनों के सर्वथा परित्याग, और अप्रिय जो वचन होते हैं उनका क्या करना चाहिए हमें? उसका परित्याग करना चाहिए। और हमें सत्य बोलना चाहिए और अच्छा बोलना चाहिए। सामने वाले को गाली गलौज करके हम बोलेंगे कि हमने सही किया तो नहीं किया, क्योंकि आपकी आत्मा भी आपको बोलती होगी उस टाइम कि आपने उसे गाली गलौज किया, वो सही नहीं है, है ना। तो हमें किसी को भी कभी भी किसी के भी साथ अप्रिय वचनों से बात नहीं करनी चाहिए। सम्यक कर्मांत, यानी कि हमें अच्छे कर्म करने चाहिए, जैसे कि दान करनी चाहिए, किसी पर दया करनी चाहिए, किसी को हेल्प करनी। दया का मतलब क्या होता है कि किसी को मदद रूप होना होता है। हम किसी जीव पर दया नहीं रखते। कभी कभी आपने देखा होगा जो मांसाहारी लोग हैं वो क्या, वो पशुओं को मार कर खाते हैं, तो क्या वो पशु में भी एक आत्मा है, पशु में भी जीव है, तो वो हमें प्राणी के प्रति भी क्या करनी चाहिए, दया रखनी चाहिए। उसके बाद सत्य है, अहिंसा है, ये सब क्या है, हमारे अच्छे कर्म है। तो हमें अच्छे कर्मों को क्या करना चाहिए, अपनाना चाहिए। सम्यक आजीवन, यानी कि हमें सदाचार के नियमों के अनुकूल अपनी आ, आ, अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए, यानी कि हमें अपना जीवन अपने सत्कर्मों में ही बिताना चाहिए, अच्छे कर्म करने चाहिए, हमारा आचरण भी अच्छा होना चाहिए। ओके, उसके बाद है सम्यक व्यायाम। सम्यक व्यायाम को सम्यक पुरुषार्थ भी कहा जाता है। तो सम्यक व्यायाम में क्या आएगा कि उन्होंने धर्म, अर्थ और मोक्ष, इन तीनों बातों को हम किसमें लेंगे, सम्यक व्यायाम में लेंगे। काम को यहाँ पर कोई मान्यता यानी कि स्वीकृति नहीं दी गई, यानी कि धर्म, अर्थ और मोक्ष को ही हम क्या कहेंगे, सम्यक व्यायाम कहेंगे। यानी कि हमारी नैतिकता, हमारी मानसिकता, हमारी आध्यात्मिकता, इन सभी की उन्नति के लिए हमें क्या करना चाहिए, सतत प्रयत्न करते रहना चाहिए। उसे ही हम क्या कहेंगे, सम्यक व्यायाम कहेंगे। उसके बाद है सम्यक स्मृति। तो सम्यक स्मृति में क्या आएगा कि हमें अपने विषय में सभी प्रकार की जो भी सच्ची धारणा है उसका उसको ही अपनाना चाहिए। अगर बुरी बातें हैं तो उसे हमें क्या करना चाहिए, त्याग कर देना चाहिए। हमें बौद्धिक बौद्धिक और प्रज्ञा दोनों शब्द इसमें आ जाएँगे सम्यक स्मृति में। तो हमें अपनी जो स्मृति है, अपनी स्मृति में ऐसी बातें लानी चाहिए जो कैसी हो, सत्य हो। असत्य यानी कि मिथ्या धारणाओं का हमें क्या करना चाहिए, त्याग करना चाहिए। उसके बाद लास्ट स्टेप है वो है सम्यक समाधि। और उस सम्यक समाधि को क्या कहते हैं हम, एकाग्रता, मन और चित्त की, मन की या तो फिर चित्त की क्या कहते हैं, एकाग्रता कहते हैं। उसे ही हम क्या कहते हैं, सम्यक समाधि कहते हैं। तो ये थे, उन्होंने महात्मा बुद्ध ने जो अष्टांग योग की बात की थी, वो अष्टांग योग ये ये आठ योग थे। और जिसके द्वारा हम अपने दुख का क्या कर सकते हैं, निवारण कर सकते हैं, अपने दुखों से मुक्त हो सकते हैं। दुखों जी, जो ये दुखों भरा जो संसार है, इस संसार से हम क्या कर सकते हैं, मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। गौतम बुद्ध के मृत्यु के बाद उनके उपदेशों का संकलन किया गया। अब जब गौतम बुद्ध उनका निर्वाण हो गया, जिस प्रक्रिया को, जिस घटना को क्या कहा गया था, परि महापरिनिर्वाण। क्या कहा गया था? महापरिनिर्वाण। तो जब उनका महा निर्वाण हो गया तो उनके उपदेशों को क्या किया, उनके जो शिष्य थे, उनके जो बौद्ध भिक्षु थे, उन्होंने उस उपदेशों का क्या किया, संकलन किया। क्या किया? संकलन किया। अब इस संकलन किस तरीके से हुआ था, चलिए उनके बारे में जानते हैं। तो भगवान बुद्ध के यानी कि गौतम बुद्ध के मृत्यु के बाद चार बौद्ध संगीति हुई। क्या हुई? चार बौद्ध संगीति हुई। अब इस संगीति का अर्थ क्या है? तो संगीति का अर्थ है साथ साथ गाना, यानी कि एक साथ मिलकर गौतम बुद्ध के जो उपदेश है उन उपदेशों को अपनाना और दूसरों को भी बताना और उनके साथ मिलकर इस बौद्ध धर्म का विकास भी करना। चलिए आगे देखते हैं। अब ये जो बौद्ध धर्म संगीति थी वो कितनी थी? चार थी। प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चौथी। ये चार चारों बहुत ही इम्पोर्टेंट थी। उनमें से सबसे इम्पोर्टेंट द्वितीय, तृतीय और चौथी जो बौद्ध संगीति थी वो बहुत ही इम्पोर्टेंट थी। तो चलिए देखते हैं, एक एक करके सबको देख लेते हैं। तो प्रथम बौद्ध धर्म संगीति थी वो थी, वो कब हुई थी? ईसा पूर्व चार सौ तिरासी में। कब हुई थी? ईसा पूर्व चार सौ तिरासी में हुई थी। तो ईसा पूर्व का मतलब तो आपको पता है ना, भगवान यीशु है, उनके जन्म के पूर्व का जो समय है उसे ईसा पूर्व कहा जाता है। और भगवान यीशु है, उनके मृत्यु के बाद का जो समय है उसे क्या कहा जाता है? हाँ, उसे ईसा ईसा कहते हैं। ओके, पहले जो उनके जन्म के पहले को समय को ईसा पूर्व कहते हैं और उनके मृत्यु के बाद को ईसा कहते हैं। तो चलिए देखते हैं, ईसा पूर्व चार सौ तिरासी में प्रथम बौद्ध धर्म संगीति हुई थी। वो किस राजा के समय में हुई थी?
शत्रु के समय में हुई थी और वैभार पर्वत के राजगिरी में ये धर्म संगीति हुई थी। और उसका नेतृत्व किसने किया था? तो महास्थवीर महाकश्यप ने किया था। किसने किया था? महास्थवीर महाकश्यप ने किया था। उसके बाद द्वितीय धर्म संगीति हुई। तो द्वितीय बौद्ध धर्म संगीति कब हुई थी? तो ईसा पूर्व तीन सौ तिरासी में हुई। कब हुई? ईसा पूर्व तीन सौ तिरासी में हुई। अब वो किस राजा के समय में हुई थी? तो राजा कालाशोक के समय में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? तो वैशाली में हुई थी। तो उनका नेतृत्व किसने किया? तो रेवत महास्थवीर ने किया था। किसने किया था? रेवत महास्थवीर ने किया था। और इस बौद्ध धर्म संगीति में क्या हुआ था कि विनय के दस नियम दिए गए थे। क्या दिए गए थे? विनय के दस नियम दिए गए थे, जो आचार शास्त्र के आधार पर थे। चलिए देखते हैं तृतीय धर्म संगीति। तो तृतीय धर्म संगीति में क्या हुआ था, वो कब हुई थी? तो ईसा पूर्व दो सौ इक्यावन में हुई थी। कब हुई थी? ईसा पूर्व दो सौ इक्यावन में हुई थी। अब उसके समय में राजा कौन थे? तो सम्राट अशोक थे। आप सब आप सबने नाम सुना ही होगा सम्राट अशोक का, ओके। तो सम्राट अशोक थे, उनकी कहाँ पर हुई थी? तो पाटलिपुत्र में हुई थी। और उनका जो नेतृत्व किसने किया था? मोगली तिस्स पुत्र ने किया था। किसने किया था? मोगली तिस्स पुत्र ने किया था। और इस धर्म संगीति में क्या हुआ था? तो त्रिपिटक बना था। क्या बना था? त्रिपिटक। अभी त्रिपिटक क्या है? तो इसे पिट, पिटक को कहा, क्या कहा जाता है? पिटक को पिटारिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पिटारिया। पिटारिया यानी जो स्त्रियाँ होती ना, वो अपना आभूषण जिस पिटारी में रखती ना, उसे पिटारिया किया कहा जाता है। तो ये त्रिपिटक में क्या था? तो भगवान बुद्ध ने जो भी उपदेश दिए थे, उन उपदेशों का ये पिटारिया थी, उन उपदेशों की पिटारिया थी, जिन्हें त्रिपिटक के नाम से जाना जाता था। आगे हम देखते हैं त्रिपिटक में क्या था, ओके। अब उसके बाद हुई चौथी धर्म संगीति। तो चौथी धर्म संगीति कब हुई? तो ईसा की प्रथम शताब्दी में हुई। जब ईसा का जन्म हुआ उसके बाद की जो प्रथम शताब्दी थी, उस प्रथम शताब्दी में आ, क्या हुई? चौथी धर्म संगीति हुई। किस राजा के समय में हुई? तो कनिष्क के समय में हुई। कहाँ पर हुई? तो कश्मीर में हुई। और उसका नेतृत्व किसने किया? तो वसुमित्रा ने किया। अब यहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट घटना घटी और वो इम्पोर्टेंट घटना ऐसी थी कि पूरे आ, पूरे विश्व में।
पूरे बौद्ध धर्म धर्म में इसने क्या किया? बदलाव लाया। और वो बदलाव क्या था? तो ये बदलाव ये था कि यहाँ पर क्या हुआ? संप्रदाय दो भागों में बट गया। क्या हुआ? संप्रदाय जो बौद्ध धर्म था वो दो भागों में बट गया। अब कौन से दो भागों में बटा वो हम आगे बात करते हैं, चले देखते हैं आगे। अब पहले हम देख लेते हैं त्रिपिटक के बारे में। तो त्रिपिटक में कौन से तीन पिटक थे? तो पहला था सूत पिटक, दूसरा था विनय पिटक और तीसरा था अभिधम्म पिटक। ओके, तो ये तीनों जो थे वो क्या थे? त्रिपिटक थे। अब सूत पिटक क्या था? तो वो सिद्धांतों पर आधारित था। क्या था? सिद्धांतों पर आधारित था। उसमें पद्य एवं संवाद दिए गए थे। जो भगवान बुद्ध ने जो उपदेश दिए थे उन उपदेशों को पद्य और संवाद के रूप में दिया गया था। उसमें पांच निकायों की बात की है। अब अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि बौद्ध धर्म में निकाय का उल्लेख कहाँ पर किया गया है, तो बौद्ध धर्म में निकाय का उल्लेख सुत्त पिटक में किया गया है। किसमें? सुत्त पिटक में किया गया है। अब ये पांच निकाय कौन कौन से थे? तो दीर्घ निकाय, मज्झिम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय और खुद्दक निकाय। ये पांच निकाय आपको याद रखने हैं। ओके, कहीं अगर पूछ लिया जाए कि संयुक्त निकाय किस पिटक में दिया गया है तो आपको याद होना चाहिए कि सूत पिटक में। ओके, तो सीत सूत पिटक में निकायों की बात की गई थी, सिद्धांतों की बात की गई थी और सिद्धांत भी कैसे पद्य और संवाद के रूप में दिए गए थे। ओके, तो पांच निकाय हम फिर से देख लेते हैं। दीर्घ निकाय, मध्यम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय और खुद्दक निकाय। अब उसके बाद है दूसरा विनय पिटक। कौन सा? विनय पिटक। अब विनय पिटक में क्या हुआ था? विनय के दस नियमों को बताया गया था। तो विनय पिटक में आचार शास्त्र के बारे में बात की गई थी, उसमें प्रवज्ञा की बात की गई थी, दीक्षा की बात की गई थी, रहन सहन की बात की गई थी। तो ये सब बातें किसमें की गई थी? विनय पिटक में की गई थी। अब लास्ट है हमारा अभिधम्म पिटक। क्या है? अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक क्या, अभिधम्म पिटक में क्या था? बौद्ध दर्शन की बात की गई थी, उसमें भौतिक जगत और आध्यात्मिक जगत की बात की गई थी। अब यहाँ पर भौतिक यानी कि वास्तविक जगत, भौतिक यानी कि वास्तविक जगत और आध्यात्मिक यानी कि शून्यता। तो यहाँ पर बौद्ध धर्म में भगवान बुद्ध ने क्या किया, उन्होंने बताया कि वास्तविक और शून्यता के बीच का जो जगत है, यानी कि बीच का मध्य मार्ग है, उन्होंने ना ही वास्तविकता को माना और ना ही शून्यता को माना। उन्होंने दोनों के बीच ये वास्तविकता है मान लो, ये शून्यता है, इन दोनों के बीच का जो मध्य मार्ग है, उन मध्य मार्ग को उन्होंने अपनाया और उन मध्य मार्ग के को लेकर ही उन्होंने अपने उपदेशों को दिया था। तो इसी कारण से बौद्ध धर्म को मध्य मार्गीय धर्म भी कहा जाता है। ओके, चलिए अब अभी धम्म पिटक में आपको पता चल गया भौतिक और आध्यात्मिकता के बारे में बात की गई थी। अब आगे देखते हैं दोस्तों, ये हो गया आपका त्रिपिटक। अब हम आगे देखते हैं। अब आए जो त्रिपिटक था वो कौन सी बौद्ध संगीति में हुआ था? तो तीसरी बौद्ध संगीति में हुआ था, बराबर। ओके, अब आगे देखते हैं चौथी जो धर्म संगीति थी, उस चौथी धर्म संगीति में क्या हुआ था? सबसे बड़ा धर्म, बौद्ध धर्म में जो बदलाव आया हो तो वो था चौथी धर्म संगीति के समय आया था, और वो था बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया। किसमें बट गया? दो भागों में बट गया। और वो दो भाग कौन कौन से थे? एक था हीनयान और दूसरा था महायान। अब ये हीनयान था, उन्होंने क्या किया, उन्होंने गौतम बुद्ध के जो भी उपदेश थे वो उपदेश वैसे के वैसे ही उन्होंने अपनाए, यानी कि उन्होंने वो सैद्धांतिक पक्षों के रूप में उन्हें अपनाया, उनमें कोई भी फेरफार नहीं किया। उन्होंने गौतम बुद्ध ने जो भी उपदेश दिए थे वो उपदेश वैसे के वैसे उन्होंने अपनाया। किन्होंने अपनाया? हीनयान ने अपनाया। अब ये महायान ने क्या किया? महायान ने भगवान बुद्ध ने जो भी उपदेश दिए थे उन उपदेशों को अपनाया तो सही, लेकिन उन्होंने व्यवहारिक पक्षों को ध्यान में लिया, यानी कि कहीं कहीं उन्होंने उनको लगा कि यहाँ पर चेंजिंग करना चाहिए तो उन्होंने थोड़ा थोड़ा उसमें बदलाव भी लाया, भगवान बुद्ध के उपदेशों में थोड़ा सा बदलाव भी किया। और उन्होंने भगवान बुद्ध ने जो भी उपदेश दिए थे वैसे के वैसे ये महायान ने अपनाए नहीं। इसके कारण क्या हुआ, जो महायान था वो काफ़ी प्रचलित हो गया, ये थोड़ा कठिन मार्ग था, ये थोड़ा आसान हो गया, इसीलिए महायान क्या हो गया, थोड़ा सरल हो गया। अब महायान ने भगवान बुद्ध को, जो गौतम बुद्ध है उनको क्या कहा, उन्होंने महायान ने गौतम बुद्ध को भगवान माना। क्या माना? भगवान माना। जब हीनयान था तो हीनयान ने गौतम बुद्ध को भगवान नहीं माना, लेकिन गौतम बुद्ध के उपदेशों को वैसे के वैसे ही स्वीकार किया जैसे गौतम बुद्ध ने उपदेश दिए थे। और यहाँ पर महायान ने क्या किया, यहाँ पर महायान ने उनके उपदेशों को क्या किया, उसमें थोड़ा सा चेंजिंग भी करते रहे, व्यवहारिक पक्षों में उन्हें बदलते भी रहे और गौतम बुद्ध को क्या कहा, भगवान की उपाधि दे दी। अब आगे चलकर क्या हुआ, हीनयान भी दो भागों में बट गया और महायान भी दो भागों में बट गया। अब ये बंटवारा किस कारण था, किस लिए, किस बात से बंटवारा था? तो इस बंटवारे के पीछे सिर्फ दो ही कारण थे, एक था संसार और दूसरा था निर्वाण। क्या था? एक था संसार और दूसरा क्या था, निर्वाण था। अब ये संसार और निर्वाण के कारण ही ये दोनों भाग, ये दोनों ही अलग-अलग थे और इनके भी भाग इसी कारण से पड़ गए थे। तो अब देखते हैं हीना, हीनयान किस तरीके से अलग हुआ। तो यहाँ पर जो हीनयान है उन्होंने क्या किया, उन्होंने संसार और निर्वाण दोनों को अपनाया। उन्होंने क्या किया, संसार और निर्वाण दोनों को अपनाया। जबकि महायान है उन्होंने क्या किया, संसार को नहीं अपनाया लेकिन निर्वाण, संसार को सॉरी अपनाया और निर्वाण को नहीं अपनाया। तो अब देखते हैं हीनयान ने क्या किया। हीनयान ने हीनयान के जो दो भागों में बटा, तो वो दो भाग थे वैभाषिक और सौत्रांत्रिक। तो वैभाषिक भाग वाले जो लोग थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने संसार को भी अपनाया और निर्वाण को भी माना। क्या किया, वैभाषिक जो वैभाषिक वाले जो लोग थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने संसार को भी अपनाया और निर्वाण को भी अपनाया। जबकि सौत्रांत्रिक जो थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने संसार को तो अपनाया लेकिन उन्होंने निर्वाण को अपनाया नहीं। बस इसी कारण ये ही हीनयान क्या हुआ, दो भागों में बटा था और उन लोगों के बीच इस निर्वाण की स्थिति के बीच क्या हुआ, मतभेद था। ओके, अब आगे देखते हैं महायान के बारे में। तो महायान भी दो भागों में बटा, तो वो किस कारण से बटा, तो वो इस कारण से बटा कि उसका एक भाग था विज्ञानवाद और दूसरा पक्ष था शून्यवाद। अब विज्ञानवाद वाले थे उन्होंने संसार को नहीं माना। क्या किया, विज्ञानवाद वालों ने क्या किया, संसार को नहीं माना लेकिन निर्वाण को माना। जबकि शून्यवाद शून्यवाद थे, उन्होंने ना ही संसार को माना और ना ही निर्वाण को माना। तो यहाँ पर इसी कारण ही संसार और निर्वाण के कारण ही क्या हुआ, ये बौद्ध धर्मों का जो संप्रदाय था वो दो भागों में बटा और दो भाग भी अपने खुद के दो दो अलग अलग भागों में बट गए थे। चलिए अब आपको ये बौद्ध धर्म संप्रदाय के दो भाग हीनयान और महायान के बारे में तो पता चल ही गया होगा। अब आगे देखते हैं दोस्तों। अब आगे का दोस्तों हम जो अभी एक पार्ट बनने वाला है बौद्ध धर्म का, अभी हमने साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग उसमें कोई बात नहीं की, मैंने अभी तक इस बात को इसलिए आपके सामने रखी, सारी सारी हिस्ट्री आपके सामने बौद्ध धर्म की रखी है, बुद्धिज़्म की रखी है, क्योंकि ताकि आपको साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग उसे समझना होगा तो आपको ये सब बातें भी समझनी होगी, तभी जाकर आप साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग उसे समझ पाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम जो वीडियो बनाएंगे वो बौद्ध धर्म और हमारी जो साइकोलॉजी के बीच क्या रिलेशनशिप है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और अगर किसी भी बात पर आपको डाउट हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल देना, उसके मैं ट्राई मैं कोशिश करूँगी कि आपके डाउट को सॉल्व कर पाऊँ। और अगर मेरी इस चैनल पर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं। चले दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.